यह जो है मेरी नर्णत की वीडियो थी शादी की पुराने टाइम की है यह तो देखो यह कैसे डांस कर रहे थे सारे क्योंकि फुल मस्ती में ओर रहे थे बरात आपको पता हैं इंजोई करती हुई आती हैं होगें तो यह सारे अच्छे से डांस करें पुरानी जमाने की शादी देखना कैसे यहाद पुरानी नहीं है यह बट यह काफी साल की हैं नंद की है तो मेरे को भी नदा नई पता कि बाइथ पंगी है कि यह देखों यह बात ले रहे थे यह उनकी लड़के की मम्मी जी थी जिनको ये चुन्नी वगएर उड़ारे उनको बात लेते हैं ये देखो दीदी फिर वर्माला के लिए आई थी और उस टाइम गुंगट में ही करते थे गुंगट नी वह ओपन करते थे आज कल तो बहुत ज़्यादा गुंगट ओपन करके ही मेरी शादी की अलबम जब आप देखोगे तो उसमें मेरा भी खुद का गुंगट ओपन है और ये देखो दीदी फोटोग्राफर भी कह रहे थे कि थोड़ा सा गुंगट उपर कर दो फिर इनका हलका साही किया था क्योंकि एक तो ये गाउं की शादी थी और गाउं की शा बाल रही है क्योंग कैप के उपर ये अटक जाती है वरमाला अगर हम अच्छे से नहीं डालते तो उपर करके और दीदी की एस भी उस टाइम कमी थी आइटिंक 19 इयर्स थी वस जादा इस भी नहीं थी इनकी जब शादी की थी यह देखो यहां पेपला किसी चीज में टक गया था जो की जुएल्री होती है आपको पता है बहुत है वी जुएल्री होती है शादी की उस टाइम पर बहुत ही अलग सिस्टम होता है आज कल तो बहुत जादा चेंज आ गया है हर एक चीज में ौह तो यह दिखो यह बर्मालाइन की हो चुकी है अबी पिर यह आता वगेरा करते हैं जो वह कर रहे थे आता के लिए पहले तीलग लगा रहे थे काजल भी डालते हैं काजल डालते हैं बटन वगएर खोलते हैं जो भी थोड़ा सा करते हैं जो नहीं आते हैं इनको अब मिठाई के ला रहे थे कि यह मेरी बुआ जी खड़ी है आपने व्लोग में देखी होंगी तो अब इनको फेरों के लिए ले जाया जा रहा है देखो फेरों भी कैसे गुंगट में ही फेरे हो रहे थे बिल्कुल कि मैंने भी अल्बम ही देखी थी क्योंकि मैं इनकी शादी में थोड़ी थी कि यह देखो कैसे गुंगट में इतना हैवी तो लेंगा होता है फिर उपर से चुन्नी और देखो पूरा गुंगट कैसे फेरे लिए इनोंने यह इनके भी आए जो खेल दे रहे थे जो कि आज मेरे हस्बेंड है मैं आपको अल्बम दिखाऊंगी जब मेरी शादी की भी अल्बम आएगी यह मेरी दोनों नंड देती पीछे यह मेरे जेट जी हैं अब जीजु को आग्या आना था फेरों के लिए आगे यह देखो एक ही देते हैं रहा हमारे में जो की खील में हावन में डालनी होती है कि आज की शादी में और पहले की शादी में तो बोजात आई डिफ्रेंस आ गया है जैसे दिन रात में डिफ्रेंस आता है इसे ही शादियों में आ चुका है अब कि और उस टाइम पे जो और उने सूट डाले हुए वह भी अलग टाइप के हैं क्योंकि उस टाइम पे इतना ज्यादा नहीं था पैंडना ओडना आज कल तो बहुत ज्यादा ही हो गया है यह इनोंने मांग भरती थी जी जुने और मैंने एक बात नोटिस की कि इन्होंने मंगल सुटर भी नहीं पहना आया था और नहीं सिर्फ मांगी भरी थी मंगल सुटर अभी कुछ टाइम से ही पहनाना स्टार्ट किया है फिर यह मेरी चाची जी थी जो की थाप पे लगवा रही है यह देखो इन्होंने बिल्कुल अच्छे से प्रेस करहा करवा कि थाप पे लगवाए थे खिवाई बिल्कुल अच्छे से आये तो मैं देखो बिल्कुल दबा दबा के दबा के इनको मिठाई खिलाए थी दीदी को इनको मिठाई खिलाई थी यह पिर जो पूजा के लिए होता है थापई लगवाने के बाद जो गेहूं वगेरह होते हैं वह इनके आगे रखने होते हैं जहां हमारे थापे लगते हैं है कि यह जो जवारी बोलते हैं देखो यह दिदी के बहिया थे पर यह जवारी करने के लिए बैठ गई हैं यह ममी जी थी जो की मेरी हैं इन्होंने को लाव अगयरा वार के और जो इनकी रस में थी टाइप की उन्होंने वैस्चा किया था कि यह मेरी दूसरी नणत के हश्बेन थे जो साइड में बैठे दें दोनों साइड राइट हैंड साइड लेफ्ट हैंड साइड यह सब यह आ रहे थे जो भी मासी थी चाची जी थी मासी जी थी सब तिलक कर रहे थे यह मेरी चाची जी है यह मेरी बड़ी ननद है यह मेरी बड़ी ननद है यह मेरी जो बीच वाली यह ममता दिदि है वो जोती दिदी और जिनकी शादी थी वो पूझा दिदी थी यह इनकी ताउ चाचा की लड़की थी यह पिंकी रीदी थी अब इनकी विदाई की त्यारी कर दी देखो यह विदाई की इनकी उस टाइम की गाड़ी बहुत अच्छे से डेकोरेट कर रही थी बहुत पुराना टाइम था तो इसलिए कि यह देखों विदाई की टाइम उस टाइमपे लड़की इतनी रोती थी और आज की टाइम पर बिलकुल भी नी रोती कहा के रोलानी पड़ती है थोड़ी बहुत भी तो दीदी की विदाई काफी देर में हूई थी सभी रो रहते है ऐसे ही और दीदी खुद भी क्योंकि द उनके बारे में मैंने आपको बताया तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज जादे से जादा इसे शेयर करना और दीदी की अभी विदाई हो जाएगी दीदी देखो रो रही थी कि अब यह से ही सारे मिल रहे थे कि यह देखो उस टाइम कि फोटा देखो कैसे ते उस टाइम पही जो मात है पर बींदिया लगाते पिँ बम बोलते थे चलती थी तक चलती आज गल कोई लगवाद्भताही नह이ं का क्योंकी ट्रेंड एग चेंज होगया है यह दिदी का पर्स रहा गया कि इतनी ज़्यादा रसम की नॉलिज मेर को भी नहीं है तो यह देखो आग्गे और पिछे दोनों की तरफ लगानी पड़ती है कि यह इनोंने ठापे लगा दिये थे और इस टाइम पर थापे जो लगाती है वह बहुत तेज से मारती है तेज से मार के जो कि मेरे सब्सक्राइब पढ़के सुनाया था तब तक के लिए भाए भाए या था डोवरी लगा लो या अपनी बेटी को जो भी देते हैं कि आप कि